हाय फ्रेंड, मैं पूर्वा आप लोगों का स्वागत करती हूँ MP SUCCESSORS में। और आज से हम स्टार्ट करने वाले हैं GENERAL HINDI, जो कि vyapam के सारे एग्जाम्स के लिए इम्पॉर्टेंट है। तो इसमें हम बात करेंगे जो 20 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है प्रीवियस ईयर एग्जाम पेपर वगैरह से आए हुए हैं उनके बारे में। और ये जितने भी vyapam के एग्ज़ाम हैं MPPEB के, जैसे Sub Engineer हुआ, पुलिस की ये हुए, JAILPRAHARI का हुआ, CONSTABLE, SI, और जो आ, मतलब कि आपका GROUP-2 SUBGROUP-4 वगैरह हैं, और भी जितने जो एग्ज़ाम हैं और जिसमें हिंदी आपका एक सब्जेक्ट आने वाला है, तो ये वीडियो आपके लिए, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं यहाँ पर। तो देखते हैं किस टाइप के क्वेश्चन इसमें आते हैं जो कंबाइंड क्वेश्चन है। तो आपको क्या करना है, ये सारे कंबाइंड क्वेश्चंस को लगाते चलना है और जो प्रीवियस ईयर एग्जाम पेपर हैं अदर्स उनको भी लगाना है। जैसे अगर आप GROUP-2 SUBGROUP-4 का दे रहे हैं तो JAILPRAHARI वगैरह और जो SUB-ENGINEER वगैरह का है उनके भी क्वेश्चन आप सॉल्व करें, क्योंकि वो क्वेश्चन भी एक दूसरे में जो है वो ट्रांसफ़र कर देते हैं, ठीक है। क्योंकि सिलेबस सेम है आप लोगों का उन सब्जेक्ट्स का। जैसे GENERAL HINDI है तो GENERAL HINDI के सब्जेक्ट वही रहेंगे, टॉपिक भी वही रहेंगे, है ना। तो आप लोगों को वो भी करते जाना है। अब यहाँ पे सबसे पहले हम बात करें कि यहाँ पर फर्स्ट है कि नी उपसर्ग से बना शब्द निम्न में से कौन सा है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें नी उपसर्ग, उपसर्ग मतलब क्या होता है, जो शब्द के वो शब्द या शब्दांश जो किसी शब्द के पहले लगाएं। कहाँ यूज करें हम, किसी शब्द के पहले लगाकर एक नया शब्द बनाएं। पहले लगाकर क्या बनाएं, नया शब्द, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर देखते हैं कि हम किस शब्द में पहले जो नी उपसर्ग है, नी उपसर्ग है इसको लगाएं कि एक नया शब्द बन जाए, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं हमें, ठीक है। तो अगर हम इन चार ऑप्शन में देखते हैं तो यहाँ पर कौन सा सही रहेगा तो उसको हम देखेंगे। तो यहाँ पर जैसे है बड़ा नी, नी का है, अब हमारे पास तो छोटी नी है तो ये नहीं होगा, इसमें ये भी नहीं होगा, ये थर्ड ऑप्शन भी नहीं होगा, क्योंकि इन सब में क्या है बड़ी नी, हमें क्या चाहिए छोटी नी। तो यहाँ पे अगर हम फोर्थ ऑप्शन की बात करें निकाय, तो ये आप देखिए इसमें जो है वो नी उपसर्ग है और नी प्लस इसको हम कैसे लिखेंगे, नी प्लस काय। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, हमारा जो वर्ड रहेगा वो क्या बन जाएगा इसका, निकाय। तो ये जो है ये हमारा राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि हमें क्या चाहिए, छोटी नी से स्टार्ट होने वाला शब्द, तो वो है ऑप्शन नंबर फोर्थ। और ये जो है इसमें काय में नी हमने उपसर्ग जोड़ा तो निकाय एक नया शब्द हमें मिल गया, ठीक है। तो ये क्या हो गया, इसका राइट आंसर हो गया। आपको ये समझते चलना है कि कौन क्या है और किस टाइप से हम किसको सॉल्व कर सकते हैं। आपको क्वेश्चंस को रटना नहीं है, उसकी ट्रिक समझनी है। अब यहाँ पर क्या है कि अंगूर खट्टे होना मुहावरे का क्या अर्थ होता है, ठीक है। तो अंगूर खट्टे होना मुहावरे का अगर हम अर्थ की बात करें तो यहाँ पर जो है ऑप्शन नंबर सेकंड वो आपका राइट आंसर होगा कि कोई वस्तु ना मिलने पर उसका दोष निकालना। देखिए क्योंकि इसमें अंगूर खट्टे होना तो ये क्या बता रहे हैं, मतलब कि गुस्सा होना या कुछ इस टाइप से। तो क्या होगा कि कोई वस्तु अगर हमें नहीं मिल पा रही है तो हम क्या करें, उसका दोष निकालें, ठीक है। जैसे अंगूर खट्टे होना, तो यहाँ पे देखो मृत्यु निकट होना ये नहीं आएगा, एक ही स्थान पर खड़े रहना ये भी नहीं होता है, देने से साफ मना कर देना, कुछ भी चीज़ देने साफ मना कर देने से तो अपन आ, मतलब कि ये अंगूर खट्टे होना थोड़ी होता है। अंगूर खट्टे होना जब आता है जब हमें गुस्सा आए, मिसमिसी है हो, मतलब कि बहुत कुछ काम हमें करना हो या कोई वस्तु है वो हमें नहीं मिल रही है, तो फिर हम दोष निकालने के नहीं मिल रही तो ठीक नहीं मिल रही, ये वो नहीं मिले तो ज़्यादा बेटर, इस टाइप से जब हम निकालें तो वो क्या हो गया, अंगूर खट्टे होना, कि कोई वस्तु ना मिलने पर उसका दोष निकालना, ठीक है। तो इस टाइप से इसको हम कर सकते हैं। अब अगर हम थर्ड क्वेश्चन की बात करें यहाँ पर, तो यहाँ पर है यथावत का शुद्ध रूप कौन सा होगा। तो यथावत का अगर हम शुद्ध रूप की बात करें यहाँ पर, तो ये जो है यथावत का शुद्ध रूप, ये होगा आपका ऑप्शन नंबर सेकंड, यथावत। और इसमें जो है वो हलंत यहाँ पर लगा हुआ है, तो ये जो है ये राइट आंसर आपका हो जाएगा, ठीक है। बाकी आप देखें और शब्द तो यथावत तो ये सही था, बस इसमें क्या था जो हलंत था वो नहीं लगा था। बाकी सब आप देखें तो ये आधा था बना हुआ, ये भी नहीं है, इसमें बड़ा था, इसमें जो है वो छोटा था बना, इसमें बड़ा या था, तो ये सारे जो है गलत है। ऑप्शन नंबर सेकंड आपका राइट हो जाएगा। इस टाइप से आपको शब्दों को पहचानना है। अब यहाँ पर अगर हम बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, फोर्थ नंबर, तो यहाँ पर क्या है पंचवटी। तो अगर आप पंचवटी की बात करें तो पंचवटी एक शब्द आता है, मतलब पांच बटों का समूह। बट मतलब क्या होता है, वृक्ष, मतलब कि क्या हुआ, पांच वृक्षों का समूह या पांच बटों का समूह। तो जब भी यहाँ पर कोई टर्म आए, यहाँ पे क्या है पांच, पांच जो टर्म है ये क्या है, एक नंबर है। तो जब भी किसी नंबर से कोई जो समास है वो शुरू हो तो उसको जो है हम किसकी कैटेगरी में रखते हैं, द्विगु समास, ठीक है। ये आप बहुत अच्छे से याद कर लेना, ये बहुत शॉर्ट ट्रिक है कि जब भी कोई नंबर हो, चाहे वो वन टू थ्री फोर या कुछ भी हो, तो आपको उससे कोई मतलब नहीं है, बस नंबर से जो शब्द है वो शुरू होना चाहिए, तो वो किस समास में आ जाएगा, द्विगु समास में। तो यहाँ क्या है पंचवटी, मतलब पांच बटों का समूह, तो वो किस में आएगा, द्विगु समास में, ठीक है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें यहाँ पर, तो क्या है यहाँ पर बड़ा आ, बड़ा आ उपसर्ग से बना शब्द निम्न में से कौन सा। अब फिर से आ गया यहाँ पर उपसर्ग। उपसर्ग क्या होगा यहाँ पर, जो शब्द या शब्दांश किसी शब्द के पहले लगकर एक नया शब्द बनाए। तो अब बड़ा आ हम यहाँ पर देखेंगे तो पहले में तो छोटा आ है, ये नहीं होगा, सेकंड में भी छोटा आ है, ये नहीं होगा, फोर्थ में भी छोटा आ है, ये नहीं होगा। तो अब हमारा ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, थर्ड राइट आंसर। कितनी सिंपल इन्होंने दिए हुए, मतलब आप ये फ्री के नंबर आप समझें कि बस आपको आंखों से देखना है और इन्हीं चार ऑप्शन में आपका एक आंसर है और आपको वो चूज करना है, तो कितना आसान है, है ना। तो यहाँ पर जो इसका बनेगा वो क्या बन जाएगा, आ प्लस भरण, ठीक है, आ प्लस भरण। भरण कोई शब्द है, इसमें अगर हम भरण पोषण वाला भरण, ठीक है, उसमें हम बड़ा आ लगा दें तो ये कि जो शब्द है वो नया शब्द क्या बन जाएगा, आवरण, ठीक है। तो इस टाइप से इसको करना था। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर यहाँ पे बात करें तो सिक्स नंबर क्वेश्चन यहाँ पर जो है वो है कमान। कमान का निम्न में से कौन सा सही विलोम शब्द है। तो कमान आपको पता है क्या होता है, यहाँ पे देखिए कमान, आपने एक वो पढ़ा हुआ तीर कमान, तीर कमान से निकल गया या तीर कमान, तो तीर कमान, तीर मतलब होता है धनुष, का जो मतलब कि तीर होता है जिसे हम चलाते हैं, ठीक है, जिससे हम किसी को मारते हैं, आहत करते हैं, ठीक है, तो वो होता है तीर। और कमान वो होता है जिससे मतलब कमान को हम क्या बोल सकते हैं, धनुष बोल सकते हैं। और जो तीर होता है उसको क्या बोल सकते हैं, बाण, ठीक है। बाण क्या हो जाता है, तीर, और कमान जो है वो हमारा क्या है, धनुष है। तो ये दोनों एक दूसरे के अपोजिट हैं, तीर कमान। तो यहाँ जो कमान है उसका जो राइट आंसर होगा अब विलोम शब्द वो क्या हो जाएगा, तीर। तीर कमान आपने सुना ही होगा, तीर कमान, ठीक है। धनुष बाण, तो वही चीज़ है यहाँ पे, धनुष का क्या हो गया कमान, और तीर का क्या हो गया बाण, ठीक है। तो तीर कमान ये शब्द ये क्या है, एक दूसरे के अपोजिट हैं। अब यहाँ पे हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, सेवेंथ नंबर क्वेश्चन। तो यहाँ पे बात करें त्रिफला, तो त्रिफला में कौन सा समास है? अभी मैंने आपको बताया था पंचवटी में, पंचवटी में कौन सा समास था, दिगु समास था। तो यहाँ पर भी क्या होगा, दिगु समास। दिगु समास यहाँ पर क्यों होगा, क्योंकि त्रिफला, त्रिफला में क्या जुड़ा है, तीन, तीन फलों का समूह। तो त्रिफला, त्रि, त्रि मतलब क्या हुआ, तीन, है ना। तो तीन, जब किसी नंबर से कोई भी समास शुरू हो तो वो किस समास में आएगा, दिगु समास में। ये देखिए आप दिगु समास के यहाँ पे दो क्वेश्चन आ गए, ठीक है। इस टाइप से ये जो है ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहते हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। और ये जितने भी सब्जेक्ट हैं, मतलब कि जितने भी व्यापम के एग्जाम हैं जिनमें हिंदी सब्जेक्ट है, तो वो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पे देखें एट्थ नंबर क्वेश्चन कि भक्ति रस का स्थायी भाव क्या है। तो अब हम यहाँ पे अगर बात करें भक्ति रस का स्थायी भाव, तो भक्ति क्या है, ईश्वर में लीन होना, उनका भजन पूजन करना, ठीक है। तो वो क्या हो गया यहाँ पर, ईश्वर विषयक रति। तो ये क्या हो जाएगा हमारा भक्ति रस का स्थायी भाव। रति मतलब प्रेम, तो ईश्वर विषयक रति, ये हो जाएगा हमारा भक्ति रस, ठीक है, स्थायी भाव। अब हम यहाँ पे अगर बात करें नाइन्थ नंबर क्वेश्चन कि संकल्प के लिए सही संधि विच्छेद करें। संकल्प के लिए तो जो यहाँ पे देखिए अंक की बिंदी होती है ना, उसका हम क्या करते हैं, माँ के साथ हलंत लगाते हैं, इस टाइप का वर्ड बनता है अंक की बिंदी के लिए, ठीक है। तो संकल्प को हम कैसे लिख सकते हैं, तो यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं, सम प्लस कल्प, सम प्लस कल्प, ठीक है। माँ अंक की बिंदी को हम जो शब्द है वो माँ और उसके साथ हलंत लगाते हैं, तो सम प्लस कल्प, ठीक है। तो ये कोई यहाँ पे शब्द ऐसा आया हुआ है, तो आप देखें ऑप्शन नंबर फर्स्ट सम प्लस कल्प, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। इसका संधि विच्छेद हम ऐसे करते हैं जब क्या हो अंक की बिंदी लगी हो अंक मतलब कि किसी भी शब्द के साथ, जैसे यहाँ पर क्या लिखा हुआ है सा के ऊपर, तो यहाँ से डिवीजन होगा इसका, तो अंक की बिंदी की जगह माँ और हलंत बन जाएगा, ठीक है। इस टाइप से ये आप याद रखना। हम यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए किंकर के लिए सही संधि विच्छेद। अभी मैंने ऊपर बताया सेम वैसे यहाँ पर है कि यहाँ अंक की बिंदी है, तो यहाँ क्या हो जाएगा माँ, और पहला शब्द क्या है की, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा किम प्लस किंकर लिखा हुआ है, तो किम प्लस कर।
ठीक है, तो किम प्लस कर आपका जो है राइट आंसर हो जाएगा। तो अब आप यहाँ पे देखें तो ऑप्शन नंबर जो है फोर्थ किम प्लस कर, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। अंक की बिंदी की जगह क्या बन जाएगा, माँ और हलंत, ठीक है। हम यहाँ पे नेक्स्ट बात करते हैं इलेवेंथ नंबर क्वेश्चन की। तो इलेवेंथ नंबर क्वेश्चन है लक्षण। लक्षण का शुद्ध रूप क्या होगा? लक्षण, अब लक्षण कोई वर्ड नहीं होता, लक्षण की जगह अपन क्या बोलते हैं, लक्षण। लक्षण, इसके लक्षण तो देखो, मतलब कि इसके गुण तो देखो कितने खराब हैं, मतलब कि कितने बेकार हैं इसके लक्षण, मतलब बहुत खराब हैं ये, मतलब इस टाइप से हम बात करते हैं लक्षण की। तो इसको क्या बोलते हैं हम, लक्षण, ऐसे लिखते हैं इसको। तो अब आप ऑप्शन नंबर फर्स्ट देखें तो यहाँ पर जो है वो जो है लक्षण सही वर्ड है लक्षण का, ठीक है। तो जब किसी के दोष निकालना हो हमें तब हम इस टाइप के वर्ड को यूज़ करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे है जो बाद में अधिकारी बने उसके लिए एक शब्द, तो एक शब्द अनेकार्थी शब्द और एक शब्द अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, ये सब भी इसमें पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर हम बात करें कि जो बाद में अधिकारी बने तो वो क्या कहलाता है, उत्तराधिकारी। जो बाद में अधिकारी बनता है उसको हम बोलते हैं उत्तराधिकारी, ठीक है। पहले वो आ, मतलब कि उत्तराधिकारी रहता है और फिर बाद में, मतलब बाद में जो बने तो जो बाद में मतलब कि अधिकारी बनेगा या बने तो उसके लिए वर्ड यूज़ करते हैं हम उत्तराधिकारी, ठीक है। जैसे पिता और पुत्र हो गया तो पुत्र क्या हो गया, उत्तराधिकारी हो गया, मतलब कि पिता के बाद उस जो राज पाठ है जो सब घर बार है उसको संभालेगा, ठीक है, तो उसको बोल देते हैं हम उत्तराधिकारी। अब यहाँ पे बात करें जिसने ऋण उतार दिया हो उसके लिए एक शब्द, तो जिसने ऋण उतार दिया हो उसको बोलते हैं उऋण, ठीक है, उऋण बोलते हैं जिसका ऋण, जिसने ऋण उतार दिया हो। मान लो कि जैसे मैंने किसी से ऋण लिया है और मैं उसका ऋण चुका दूं, उतार दूं उसका ऋण, ठीक है, तो वो क्या हो जाएगा, उऋण हो जाएगा। अब यहाँ पर क्या है फोर्टीन्थ नंबर क्वेश्चन कि कामदेव के लिए सही पर्यायवाची शब्दों की पंक्ति को चुने। तो कामदेव को हम यहाँ पर बोलते हैं अनंग, मदन और मनोज। तो ऑप्शन नंबर थर्ड आप देखेंगे तो आपका राइट आंसर हो जाएगा, ये आपको याद रखना है, ठीक है। अब यहाँ पे जो है ये आ जाता है पंक्ति, यहाँ पे कौन सा रस है, तो भोहनी त्रास्ती मुख नटती आखन सो लपटाती एछी छुड़ावती इची कर आगे आवती जाती, निम्न में कौन सा रस है। तो अब यहाँ पे हमने बात करना है कि इसमें कौन सा रस होगा। तो इसमें अगर हम बात करें तो पहले इसका हम अर्थ देखें तो यहाँ पे है भौहनी त्रास्ती, मतलब भौहों को ऊपर उठाते हुए, मुख को नटती मतलब मटकाते हुए, आंखें सो लपटाती मतलब आंखों से सबको क्या कर रही है, मोहित कर रही है, अपनी तरफ आकर्षित कर रही है। एची छुड़ावती ईची कर, मतलब इस टाइप से जो है वो यहाँ पर घूमती, घूम रही है, आगे आवती जाती, आगे आती जाती है, ठीक है। तो इस टाइप से मतलब ये जो है ये आप देख रहे हैं कि किसी औरत के लिए ये वर्णन किया जा रहा है और उसकी जो मतलब कि उसके लिए प्रेम या रति का भाव इसमें यहाँ पर प्रस्तुत कर रहे हैं कि भौहनी त्रासती, भौं को ऊपर उठाती है, मुख को मट मटकाते हुए, आँखों से सबको अपनी ओर आकर्षित करते हुए और आगे आती जाती है और लोग क्या कर रहे हैं, उसको देख रहे हैं, उसको देखकर मतलब कि उनके लिए मन में क्या आ रहा है, प्रेम का भाव आ रहा है, उनके लिए रति रति या प्रेम का भाव आ रहा है। तो इसमें जो है वो आपका क्या होगा कि जो है श्रृंगार रस आएगा, ठीक है। इसमें श्रृंगार रस आएगा क्योंकि श्रृंगार रस का जो स्थायी भाव होता है वो यहाँ पर आपका होगा रति या प्रेम। तो किसी को देखकर हमें उसके लिए मतलब प्रेम आए, अच्छा उसके लिए अच्छी बातें उसको हमें देख के मतलब लगे कि ये बहुत अच्छी है, अच्छी सुंदर दिख रही है। तो जब किसी का इस टाइप से वर्णन किया जाए तो वो किसमें आता है, श्रृंगार रस में आता है, ठीक है। जैसे हमारे घर में है जो हमारे जैसे कोई भी हो, मम्मी पापा हैं और भाई बहन हैं, जब भी हम किसी फंक्शन वगैरह में तो हम तैयार हो जाते हैं तो एक दूसरे को लोग देखते हैं कितनी सुंदर लग रही हो तुम, ऐसे है ना, और अपन लोग तारीफ़ करते हैं। तो उस टाइप से ये जो है ये किस में आ जाएगा, श्रृंगार रस में। इसी प्रकार का भाव इसमें इन पंक्तियों में बताया गया है। अब यहाँ पर देखें कि घर के लिए सही पर्यायवाची वाले शब्दों की पंक्ति को चुनें। तो अगर हम घर के लिए जो है वो सही पर्यायवाची शब्दों की पंक्ति को चुनें तो यहाँ क्या होगा, घर को हम क्या बोलते हैं, एक तो हम बोलते हैं सदन और निकेतन, तो सदन निकेतन और क्या बोलते हैं हम, गेह। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो सदन निकेतन और गेह, थर्ड सेकंड नंबर ऑप्शन जो है वो आपका राइट आंसर हो जाएगा। गेह मतलब गृह घर, ठीक है, गृह घर, गेह, निकेतन, सदन, भवन, ये सब कुछ किसके पर्यायवाची हैं, घर के। अब आगे अगर हम यहाँ पर बात करें तो क्या है कि अंत प्रत्यय से बना शब्द निम्न में से कौन आ, सा है। तो अंत प्रत्यय से बना शब्द की अगर हम बात करें तो यहाँ पर अंत प्रत्यय, प्रत्यय अब क्या होता है, वे शब्द या शब्दांश जो किसी शब्द के अंत में लगकर उस मतलब कि एक नया शब्द बनाए। जैसे उपसर्ग था वो शब्द के प्रारंभ में लगता था, वो प्रत्यय शब्द के अंत में। तो अब अंत किसके, कौन सी इसमें से शब्द हैं जिनके अंत में अंत शब्द जुड़ा हुआ है, तो अंतः में नहीं है, वो तो खुद ही एक शब्द है। अंतरंग में तो आगे जुड़ा हुआ मतलब ये उपसर्ग है तो ये भी नहीं होगा। अंतिम, तो इसमें भी अंत क्या हुआ है, आगे जुड़ा हुआ है, तो ये उपसर्ग आएगा, ठीक है। अब देखते हैं हम फोर्थ नंबर ऑप्शन, तो ये हमारा राइट हो जाएगा रटंत। रटंत हमारा जो है, सॉरी यहाँ पे रटंत हमारा राइट आंसर क्यों हो जाएगा, क्योंकि इसका जो आ, हम अगर इसके शब्द को विच्छेद करेंगे तो यहाँ पे क्या होगा, रट प्लस अंत, इस टाइप से ये जो है वो शब्द बनेगा रट प्लस अंत। तो इसका जो वर्ड बन जाएगा वो क्या बन जाएगा, रटंत, ठीक है। तो इसलिए इसमें क्या है, प्रत्यय क्या है, इसमें अंत है। रट प्लस अंत में जो प्रत्यय जुड़ा हुआ है वो कौन सा है, अंत। तो इससे जो वर्ड बनेगा वो होगा रटंत। तो इसलिए इसका राइट ऑप्शन क्या है, ऑप्शन नंबर फोर्थ। तो मैं बहुत अच्छे से आपको एक्सप्लेन करके बता रही हूँ ताकि आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम ना हो और आप लोग अच्छे से सीख जाएं, इसलिए, ठीक है। अगर आप लोगों को आ, मतलब एक्सप्लेनेशन कम चाहिए तो आप लोग मुझे बता देना, नेक्स्ट वीडियो में कम एक्सप्लेन करूँगी, ठीक है। अब करुण का निम्न में से कौन सा सही विलोम शब्द है? तो करुण मतलब क्या होता है, दया। अब इसका जो विलोम होगा, अपोजिट हमें बताना है, तो क्या होता है, निष्ठुर। तो निष्ठुर अगर हम देखें तो सही शब्द कौन सा है यहाँ पे, ऑप्शन नंबर सेकंड आप देखें तो ये जो है ये शब्द सही लिखा हुआ है, निष्ठुर, ठीक है। तो करुण का विलोम क्या हो जाता है, निष्ठुर। और हमें शब्द वाक्य शुद्धि भी इसमें देखनी है, ठीक है। अब यहाँ पे हम बात करें उन्नीस नंबर क्वेश्चन की, तो इसमें क्या है, इस करुणा कलित हृदय में क्यों विफल रागनी बजती, निम्न में से कौन सा अलंकार है। तो अब हम यहाँ पे बात करने वाले हैं अलंकार की। तो अगर आप अलंकार की बात करें तो इसमें आप देखें कि इसमें क्या लिखा है, इस करुण कलित, करुण कलित मतलब का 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 वर्णन यहाँ पर हुआ है, का का शब्द का। करुण कलित हृदय में क्यों विफल रागनी बजती, तो फिर से यहाँ पे क्या आ गया, का आ गया। क्यों विफल रागिनी, ई ई ई, विफल रागिनी बजती, ई ई, यहाँ पे क्या है, ई शब्द बजती और रागिनी में भी ई, रागिनी बजती, ई ई शब्द। तो यहाँ पे जो है वो का शब्द और ई शब्द वगैरह जो है, बड़ी ई शब्द, तो इनका क्या हुआ है, बार बार यहाँ पे प्रयोग हुआ है। तो ये जब किसी भी व्यंजन शब्द यहाँ पे जो हैं उनका बार बार क्या हो, यहाँ पर बार बार उनका उच्चारण हो, तो यहाँ पर वो कौन सा अलंकार आता है, अनुप्रास अलंकार, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है कि इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, अनुप्रास अलंकार, ठीक है ना। यहाँ पे जब किसी भी शब्दों का बार बार उच्चारण हो तो वो व्यंजन शब्दों का, तो वो क्या बन जाता है, यहाँ पर अनुप्रास अलंकार बन जाता है। तो ये इन पंक्तियों का जो वो होगा अर्थ, तो कौन सा इसमें अलंकार होगा, तो अनुप्रास अलंकार। अब आगे बात करें तो फिर से इन्होंने अलंकार पूछा है बीस नंबर क्वेश्चन में, और ये इसका लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है, ये आपका हिंदी का। अब यहाँ पे देखें अगर तो यहाँ क्या लिखा है, दखी दोपहरी घाम की छाँव चाहती छाह, निम्न में कौन सा अलंकार है। अब देखिए यहाँ पे क्या है, जो शब्द रिपीट हो रहे हैं वो है यहाँ पे दखी दोपहरी में क्या क्या है, दादा, तो दादा शब्द का बार बार यहाँ पे जो है वो प्रयोग किया गया है। दखी दोपहरी घाम की छाँव चाहत छाँव, और छा छा शब्द का यहाँ पर बार बार उपयोग हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है कौन सा अलंकार होगा? यहाँ पर भी जो है अलंकार होगा वो कौन सा होगा? अनुप्रास अलंकार। इस टाइप से आपको शब्द को पहचानना है। तो यहाँ पे ये जो क्या है, ये व्यंजन शब्द हैं, तो इनका यहाँ पर बार बार उपयोग हो रहा है। और भी कई हो सकते हैं, ऐसा नहीं है एक हो दो हो, एक भी हो सकता है, दो भी हो सकते हैं, चार भी हो सकते हैं, ठीक है। लेकिन बस शब्दों का बार बार उच्चारण हो, द द शब्द का, तो ये सारे क्या बन जाते हैं, अनुप्रास अलंकार, ठीक है। और मैंने इसकी ट्रिक भी बता दी है कि जब भी जो हो क्या बोलते हैं व्यंजन शब्द बार बार रिपीट हो तो वो अनुप्रास अलंकार में आ जाते हैं। इस टाइप से ये जो ट्वेंटी क्वेश्चन की सीरीज़ थी ये कंप्लीट हो गई है। तो इस टाइप के क्वेश्चन आपको नेक्स्ट जो एग्जाम आने वाले अपकमिंग एग्जाम उनमें भी पूछे जाएंगे। तो मैं ऐसी वीडियो लेकर आती रहूँगी। आप लोग बताइए कमेंट बॉक्स में कि मैं ऐसी वीडियो लेकर आऊँ, आप लोगों को ये सॉल्व करवाऊँ या नहीं, तो फिर मैं इसे कंटिन्यू करूँगी, ठीक है। Thanks for watching my videos, please like share and subscribe. और जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। Thank you.